दोस्तों, जम्मू कश्मीर से जो खबरें आ रही हैं वो हम सभी को दुख देने वाली हैं, लेकिन साथ में यह भी देखना होगा कि हमारे देश में देशद्रोहियों की भरमार कितनी है। वो कहा जाता है कि बस एक ही उल्लू काफी है बर्बाद गुलिस्तां करने को, लेकिन हमारे यहाँ तो हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा। अभी दोस्तों दो दिन पहले हमारे देश में रिकमेंडेशन दी जा रही थी कि Pakistan की आर्थिक हालत खराब है, तो Pakistan में कई सारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो भारत को लाभ पहुंचा सकते हैं, लेकिन भारत ने उनके ऊपर 200% की इंपोर्ट ड्यूटी ठोक रखी है। तो चूंकि इन प्रोडक्ट को मंगाने से भारत को लाभ हो सकता है, इसलिए Modi साहब ने 200% की इंपोर्ट ड्यूटी जीरो कर देना चाहिए, ताकि Pakistan को भी लाभ हो और भारत को तो लाभ होगा ही, क्योंकि ये प्रोडक्ट हमें Pakistan से आसानी से मिल सकते हैं। तो दोस्तों यहां पर आप देखिए कि यहां भारत को किस प्रकार गोली दी जा रही है कि आपका ज्यादा लाभ है। हमारी हालत तो अच्छी है, अगर हम Pakistan से थोड़ा बहुत मंगा भी लेंगे तो हमारी स्थिति में जो सुधार होगा इसका कहीं ज्यादा लाभ Pakistan को मिलेगा। इस डिसीजन की मार्जिनल यूटिलिटी Pakistan के लिए कई गुना ज्यादा है। अब चूंकि पुलवामा अटैक के बदले भारत ने Pakistan को दिया हुआ मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा हटा लिया था और ये 200% ड्यूटी ठोकी थी, तो पाकिस्तानी लोग बड़े सयाने हैं, वो भारत का माल यूएई से खरीद लेते हैं। तो इन विद्वान का कहना था कि चलो आप 200% ड्यूटी नहीं हटा रहे हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कुछ ऐसा करो कि ये यूएई के थ्रू ट्रेड ना हो, क्योंकि यूएई फालतू में दलाली खा रहा है। भारत से माल दुबई जाता है, दुबई से फिर Pakistan पहुंचता है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत लग जाती है। इसलिए अच्छा होगा कि हम बाघा बॉर्डर से माल सप्लाई कर दें, दोनों देशों का भला होगा। तो दोस्तों ये आइडिया भी अच्छा दिया गया है, लेकिन दोस्तों इसके मूल में भी उद्देश्य Pakistan को ज्यादा लाभ पहुंचाने का है। अभी जो जम्मू कश्मीर में मुठभेड़ हुई, अगर वो ना भी होती तो भी हमारा जवाब इन दोनों प्रस्तावों के लिए बिल्कुल ना में होता। दोस्तों दुनिया में कुत्ते की पूंछ सीधी हो सकती है, लेकिन Pakistan सीधा नहीं हो सकता। इन्हें सीधा करने का, इनका भला करने का सपना हमने छोड़ देना चाहिए। Modi साहब ने ये किया हुआ है, इसलिए पहले के प्रधानमंत्रियों की तुलना में Modi जी को Pakistan कम कष्ट दे पा रहा है। Pakistan और हमारी लड़ाई 2000 सालों से चल रही है और आगे 2 लाख सालों तक ये चलने वाली है। इसलिए ये ट्रेड व्यापार करके समस्याएं अगर सुलझाई जा सकती होती तो आज यूक्रेन का युद्ध नहीं हो रहा होता, America और चीन के बीच में ट्रेड वॉर नहीं हो रही होती।
और हाँ दोस्तों, बचपन से आप मूर्तियों के दर्शन तो करते आए हैं, लेकिन एक बार आंकड़ों के माध्यम से महालक्ष्मी जी का आदेश पढ़कर देखिए। आगामी 22 सितंबर से 6 अक्टूबर के बीच महालक्ष्मी व्रत है, उसका लाभ उठाएं ताकि आप मूर्तियों से आगे बढ़कर महालक्ष्मी जी के साक्षात और सजीव मार्गदर्शन में आगे बढ़कर जीवन पर्यंत मुनाफा कमा पाएं।